नमस्कार, मैं Dr.Akhilesh Tiwary. कैसे हो आप लोग? बहुत लोगों के अंदर यह डाउट्स होता है कि गाजर को हमको सैलेड के रूप में अर्थात रूप में लेना सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इस video में हम गाजर का आपको न्यूट्रिशनल वैल्यू बताएंगे, जो कि USDA United State of Department of Agriculture से डेटा लिया हुआ है। carrot का आपको मेडिसिनल वैल्यू बताएंगे और आयुर्वेद का प्रसिद्ध ग्रंथ भाव प्रकाश में गाजर के किस रूप में व्याख्या किया गया है, साथ में हम आपको घरेलू उपचार भी बताएंगे। तो इस video को आप कंप्लीट देखिए। डेफिनेटली इस video में आपको कुछ नई जानकारी मिलेगी, तो आप video को कंप्लीट देखिए और ये video अच्छा लगे तो लाइक करके अपना प्यार दिखाना ना भूलें। अगर इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपके पास ऑथेंटिक नॉलेज, सही नॉलेज, सही herbs की जानकारी आप तक पहुंचता रहे। आयुर्वेद के प्रसिद्ध ग्रंथ भाव प्रकाश के अनुसार गाजरम मधुरम तीक्ष्णम तिक्तोष्णम दीपन लघु संग्राही रक्त पीतार से ग्रहणी कफ वात जीतम। कफ और वात को समाप्त करने वाला होता है, संग्रहणी होता है, एस्ट्रिजेंट नेचर का होता है, अर्श मतलब बवासीर को ख़त्म करने वाला होता है और यह एफ्रोडेसिक नेचर का होता है, मतलब कामोद्दीपन नेचर का होता है। सीड्स इसका एस्टुमुलेंट नेचर का होता है, एफ्रोडेसिक नेचर का होता है, डायरेटिक होता है और एबॉर्टिफिशिएंट होता है, मतलब जो महिलाएं गर्भधारण कर चुकी है उनको चार महीने तक इसका सीड और रूट को यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह मिसकैरेज होने की संभावनाओं को बढ़ा देता है। यूएसडीए के अनुसार अगर 100 ग्राम carrot है तो उसमें कैलोरीज 41 किलो कैलोरीज होगा, वाटर 88% होता है, प्रोटीन की बात करें तो 0.9 ग्राम प्रोटीन होता है और कार्ब्स की बात करें तो 9.6 ग्राम होता है, शुगर 4 ग्राम होता है, फाइबर की बात करें तो 2.8 ग्राम होता है और फैट्स मात्र 0.2 ग्राम्स होता है। तो है ना मज़ेदार की इसमें कॉम्बिनेशन। में इसमें calcium, iron, magnesium, manganese, potassium, phosphorus, sodium, zinc, copper जैसे बहुत सारे एसेंशियल मिनरल्स भरे पड़े हैं जो कि हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। तो carrot इन सब का सोर्स होता है। अब थोड़ा हम बात कर लेते हैं विटामिन्स की। तो विटामिन्स ए जो कि सभी जानता है कि carrot विटामिन ए से भरा होता है। विटामिन ए 21,388 AU के बराबर होता है। विटामिन सी 7.6 mg होता है, विटामिन ई 0.8 mg होता है और विटामिन के 16.9 माइक्रोग्राम होता है। वैसे ही बहुत सारे विटामिन होता है जैसे थायमिन हो गया, riboflavin, niacin, vitamin B six, vitamin B nine, vitamin B twelve, ये बहुत सारे मिनरल्स के साथ साथ विटामिन्स भी भरपूर होता है। इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और ये एंटीऑक्सीडेंट के रूप में beta carotene, alpha carotene, lutein, lycopene जैसे होता है। कहेंगे कि आपने carrot डिफरेंट डिफरेंट कलर का देखा होगा, ब्लैक भी देखा होगा, रेड भी देखा होगा, पर्पल, तो कौन सा carrot आपको खाना चाहिए? अगर देखिए जितने भी carrot ऑरेंज कलर के होते हैं, बीटा कैरोटीन ज़्यादा मात्रा में होता है और इसको जब हम कुक कर लेते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली छः से सात परसेंट इसमें बीटा कैरोटीन की जो ऑब्जर्वेशन पावर है वो बढ़ जाता है। तो हमको रॉ के अपेक्षा कुक करके अगर खाते हैं तो वो ज़्यादा हेल्दी हो जाता है। अल्फा कैरोटीन की बात करें तो एक बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है जो हमारे बॉडी में जाकर विटामिन ए में कन्वर्ट होता है। ल्यूटीन की बात करें, one of the most common antioxidant carrot में होता है और यह जो ऑरेंज कलर का जो carrot होता है उसमें प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो हमारे आँख के लिए बहुत ही अच्छा चीज़ होता है। लाइकोपिन की बात करें तो all fruits and vegetables are rich of lycopene which have bright red color. Bright red color के जो भी वेजिटेबल्स है, फ्रूट्स है, सब में लाइकोपिन बहुत मात्रा में होता है। तो जो रेड carrot है लाइकोपिन होता है। तो एंथोसायनिन एक पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट होता है जो पाया जाता है, लेकिन यह मिलता है आपको डार्क कलर के जो carrot हो। रिसर्च में पाया गया है कि पोलो एंथोसायनिक बायोएक्टिव कंपाउंड्स पाया जाता है जो कि रक्त कैंसर जैसे बीमारी को भी दूर करने की कैपेसिटी रखता है। किसी को अगर किडनी का प्रॉब्लम हो जाती है, नेफ्राइटिस बोलते हैं, जिसमें किडनी का जो ऑपरेशन करने का जो इकाई होता है उसमें अगर स्वेलिंग हो गया है तो इसके सीड को चार ग्राम की मात्रा में गर्म पानी के साथ लेते हैं तो उसके स्वेलिंग ख़त्म हो जाता है। लूज मोशन की प्रॉब्लम हो, डिसेंट्री में, डिसेंट्री अगर हो रहा हो, बार बार आपको पतला पैखाना हो रहा हो, तो ऐसी स्थिति में आप इसको बॉयल कर लीजिए और बॉयल दही में मिक्स करके अगर आप दिन में तीन बार चार बार अगर लेते हैं तो स्टूल सही होने लगता है। गाजर का हलवा का नाम सुनते ही सबके मुंह में लार आ जाता है। कौन नहीं गाजर का हलवा पसंद करेगा, इसमें स्वाद ही नहीं होता है, हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। यह एफ्रोडेसिक नेचर का होता है, कामोद्दीपन होता है, यह कार्डिक टॉनिक होता है, हार्ट के लिए बहुत बढ़िया चीज़ है। तीसरा है कि यह ब्लड का प्यूरिफाई करता है, ये आपके शरीर में हीमोग्लोबिन को बढ़ाता है। तो ठंडे के मौसम में गाजर का हलवा खाना मत, खास करके थायराइड की जिनको प्रॉब्लम होती है उनको गर्मी की ज़्यादा एहसास होती है या फिर ज़्यादा पित्त प्रकृति वाले लोग को होता है। carrot का अगर जूस निकाल के लेते हैं तो रेगुलर कुछ दिन अगर आप यूज करते हैं तो देखा गया है कि उसमें बहुत ही आराम मिलता है। जिन महिलाओं को मासिक धर्म की समस्या हमेशा रहती है, इरेगुलर रहता है या डिसमेनोरिया की प्रॉब्लम होती है, मासिक धर्म के समय पेनफुल मासिक धर्म होता है, उनके लिए एक प्रयोग है, आप ये नोट कर लीजिए और आप एक बार प्रयोग करके ज़रूर देखिए, अगर डेफिनेटली आपको उसमें आराम मिलेगा। लगभग 15 ग्राम गाजर का बीज ले लीजिए, मूली का बीज 5 ग्राम, प्याज का बीज 5 ग्राम और सोया का बीज 5 ग्राम ले लीजिए, बथुआ का बीज 5 ग्राम ले लीजिए और मेथी पालक का भी 5-5 ग्राम। इन सभी बीजों को थोड़ा सा दरदरा कर लीजिए करके इसका डिकोशन बना के सुबह शाम आपको लेना है, और डेफिनेटली आपको आराम मिलेगा। बिगड़े हुए फोड़े मतलब बोला गया है कि वैसा घाव जिसमें पस भरा हुआ, carrot को उबाल लीजिए, उबालने के बाद उसका पेस्ट बना लीजिए और लुक वार्म उसका पुलटिस बांधिए, उस बिना ऑपरेशन के ही वो पक के घाव जो है वो पस निकल जाता है, बाहर आ जाता है या फिर वो बैठ जाता है। तो इसका प्रयोग आप ज़रूर करें। अगर किसी को इस तरह की प्रॉब्लम है तो आप उसको सुझाव दे करने के लिए, इसकी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। हाँ, एक और प्रयोग मैं बता देता हूँ आप लोग को, टू इम्प्रूव कम्प्लेक्शन। जो लोग श्यामले कलर के हैं और चाहते हैं कि मैं गोरा हूँ तो उनके लिए एक प्रयोग है कि आप यह कर सकते हैं। रेडिश और carrot दोनों का मिक्स करके जूस निकाल लीजिए और रेगुलर कुछ दिन तक सेवन करिए और फिर मुझे बताइए कि क्या इसमें कुछ चेंजिंग आता है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ अपने आप में अलग अनुभव ज़रूर होगा। एक छोटे से video में मैंने पूरी कोशिश किया है कि carrot के बारे में अधिक से अधिक आपको इन्फॉर्मेशन दूं और आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट करिए, डेफिनेटली मैं आप कमेंट का रिप्लाई करूँगा। और साथ में आपको मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ अपने लाइफ में अधिक से अधिक हर्ब्स का यूज करें और जो भी चीज़ हम अपने डे बाय डे में यूज करते हैं अगर उसके बारे में अच्छी तरह से जानकारी है तो उसको और अच्छे बेहतर तरीका से हम यूज कर सकते हैं। प्रकृति ने जो पोषक तत्व दिया है उसका भरपूर हम लाभ ले सकते हैं। तो आप हमेशा खुश रहें, आप हमेशा स्वस्थ रहें, मेरी यही कामना है। फिर मिलते हैं नए video में नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।